जय मां डाट काली भक्तों। आज का जो वीडियो है टैगलाइन से समझ गए होंगे, पितृपक्ष को लेकर है। अभी पितृपक्ष की खरीदारी शुभ होती है या अशुभ होती है, पितृपक्ष में खरीदारी के शास्त्रों में क्या नियम है, ये सवाल आजकल मुझसे बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं और इसी को लेकर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपका जो ये दिमाग में कंफ्यूजन है कि पितृपक्ष में खरीदारी करनी भी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, और अगर करनी चाहिए तो किसको करनी चाहिए और किसको नहीं करनी चाहिए, और क्या खरीदारी करके ये शुभ फल देगा या अशुभ फल देगा, या ये खरीदारी किसको लगेगी, पितरों को लगेगी, भूतों को लगेगी, पिशाच को लगेगी, भगवान को लगेगी, जिसको दे रहे हैं उसको लगेगी। तो इस सारी समस्या का समाधान इस वीडियो के माध्यम से हो जाएगा और नियम भी मैं आपको बता दूंगा। तो आप लोगों से निवेदन है, वीडियो को पूरा सुनिए, समझिए और उसके आधार पर ये आप डिसीजन लीजिएगा कि आपको खरीदारी करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए। मैं आपको बता दूं कि मैंने कुछ पिछले वीडियोस बनाए हैं जिनमें पितृपक्ष को लेकर काफ़ी उपाय, काफ़ी सारी जानकारियां दी हैं जो आप मेरी प्लेलिस्ट में एडेड है, तो उसमें आप जाकर सारे वीडियोस देख सकते हैं। साथ ही साथ आप लोगों को आज की जो जानकारी है ये मैं आपको देना चाह रहा हूं, क्योंकि आप सभी को पता है 17 सितंबर 2024 से लेकर जो 15-16 दिन है हमारे और 2 अक्टूबर 2024 तक ये पितृपक्ष चलने वाला है। इस समय हम श्राद्ध करते हैं, तर्पण करते हैं, पिंडदान करते हैं और अपने पितरों का ध्यान करते हैं। ये जानकारी तो सभी सनातनियों को होगी, तो इसी को लेकर मैं थोड़ी डिटेलिंग आपको बता दूं। उससे पहले मैं सारी डिटेल्स आपके साथ शेयर करूं। आप लोगों से निवेदन है, अगर आप मुझसे पर्सनली जुड़कर कोई भी सवाल जवाब करना चाहते हो, यानी कि कोई किसी भी प्रकार की आपकी परेशानी उसका समाधान मुझसे चाहते हो, तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी, फेसबुक आईडी है Officialdevibhagwatishakti के नाम से, जो यूट्यूब चैनल का नाम है जो नीचे ब्लिंक होता हुआ दिख रहा है, इसी नाम से मेरी इंस्टाग्राम और फेसबुक आईडी है। वहां जाकर आप अपॉइंटमेंट लिख के मैसेज कीजिए, एक छोटी सी अमाउंट पे करने के बाद आप टाइम बुक कराइए और इस निर्धारित समय पर मुझसे बात कीजिए। मैं आपसे बात करके जो भी प्रॉब्लम होगी डिस्कस करके 101% गारंटी के साथ आपको समाधान दूंगा। आप इंस्टा कॉल या फेसबुक कॉल के माध्यम से मुझसे बात कर पाएंगे। अब जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं और मैं बता दूं, ब्रह्म पुराण और गरुड़ पुराण जैसे प्राचीन ग्रंथों में श्राद्ध कर्म का विस्तृत वर्णन मिलता है, जो ये दर्शाता है कि हमारे जीवन या हमारे पूर्वजों की पूजा और सम्मान हमारी संस्कृति में कितना महत्वपूर्ण है। श्राद्ध कर्म का उद्देश्य केवल हमारे पूर्वजों का भोजन और दान प्रदान करना नहीं है, बल्कि ये भी सुनिश्चित करना है कि हमारे मन में उनके प्रति सम्मान और श्रद्धा बनी रहे। हमारी संस्कृति में किसी भी शुभ कार्य की शुरुआत में पूर्वजों का नमन किया जाता है। इसे शुभ कर्म की सफलता के लिए अनिवार्य माना जाता है, क्योंकि शास्त्रों के अनुसार जब पितृ तृप्त नहीं होते तब देवता भी अपना आशीर्वाद आपको बिल्कुल नहीं देते हैं।
इसलिए पितृ पूजन और श्राद्ध के दौरान सच्ची श्रद्धा और आधार के साथ की गई कोई भी क्रिया पितरों को प्रसन्न करती है और उनके आशीर्वाद प्रदान करने में सहायक होती है। भारतीय परंपरा में 3 प्रमुख ऋणों से मुक्त होना आवश्यक माना जाता है और उनमें से एक ऋण पितृ ऋण है। ये ऋण पूर्वजों के प्रति सम्मान और श्रद्धा के रूप में चुकाना होता है। इसलिए साल में कम से कम 15 दिन हमें अपने पूर्वजों के लिए समय निकालकर उनके प्रति आभार और श्रद्धा प्रकट करनी चाहिए। इस प्रकार श्राद्ध क्रम और पितृपक्ष का उद्देश्य न केवल पूर्वजों की आत्मा को शांति प्रदान करना है, बल्कि ये भी है कि हम अपनी परंपराओं के अनुसार उनका सम्मान कर सकें और अपने जीवन को सांसारिक कर सकें। पितृपक्ष के दौरान लोगों के बीच एक सामान्य धारणा ये है कि ये समय जो होता है वो अशुभ होता है और इस दौरान नई वस्तु खरीदने से अशुभ प्रभाव पड़ता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये मान्यता है कि पितृपक्ष में नई वस्तुओं की खरीदारी में से पितृ नाराज हो सकते हैं और ऐसी वस्तुएं पितरों के लिए समर्पित मानी जाती हैं। इस धारणा के कारण ये है कि पितृपक्ष में पितरों को श्रद्धांजलि अर्पित करने का समय माना गया है और इस अवधि के दौरान सांसारिक कार्यों से दूर रहकर केवल दान और पुण्य की गतिविधियों में संलग्न रहने की सलाह दी जाती है। इसके परिणाम स्वरूप ये विश्वास भी पैदा हो गया है कि नई खरीदारी करने से पितरों की आत्मा को ठेस पहुंच सकती है और इससे घर के काम धंधे पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। हालांकि मैं आपको बता दूं कि शास्त्रों में पितृपक्ष के दौरान खरीदारी के बारे में स्पष्ट निर्देश नहीं दिए गए हैं। धार्मिक ग्रंथों में इस समय के दौरान खरीदारी करने की अनुमति या निषेध के बारे में कोई ठोस जानकारी उपलब्ध नहीं है। इसलिए इस परंपरा की वास्तविकता को जानने और मान्यता को समझने के लिए अधिक प्रमाण की आवश्यकता है। श्राद्ध पक्ष को लेकर विभिन्न मान्यताएं हैं, जबकि कुछ लोग मानते हैं कि इस समय खरीदारी करना उचित नहीं है। वहीं कई लोग इसे अशुभ नहीं मानते। उनके अनुसार श्राद्ध पक्ष गणेश चतुर्थी और नवरात्रि के बीच पड़ता है, इसलिए इसे अशुभ मानने की कोई वजह है ही नहीं। उनका मानना है कि इस दौरान पितृ धरती पर आते हैं और अपनी संतान सुखी देखकर और संपन्न देखकर वो आशीर्वाद देते हैं।
इस समय नई वस्तुएँ खरीदने से पूर्वजों को ये संदेश मिलता है कि उनकी संतान जीवन में खुशहाल है, जिससे वे भी प्रसन्न होते हैं। हालाँकि कुछ विशिष्ट वस्तुएँ हैं जिन्हें पितृपक्ष में खरीदने से बचना चाहिए। इन वस्तुओं में नए कपड़े और नए आभूषण शामिल हैं। इसके विपरीत आप इस अवधि को जो है नया मकान, नया प्लॉट, नया फ्लैट या नई गाड़ी खरीद सकते हैं। ऐसा माना जाता है कि इन चीजों की खरीदारी से पितृ प्रसन्न होते हैं, क्योंकि इससे उनकी संतान की उन्नति होती है और समृद्धि का संकेत मिलता है। इस प्रकार अगर आपको किसी महत्वपूर्ण चीज की जागरूकता है तो पितृपक्ष के दौरान भी खरीदारी की जा सकती है, बशर्ते आप इस दौरान कुछ वस्तुओं से परहेज करें। अब ये तो एक धारणा होगी जिसमें बताया जाता है कि भाई आप इस समय पर, क्योंकि पितृ आपको खुश देखेंगे तो वो भी खुश होंगे, वो आपको आशीर्वाद देंगे। ठीक है, ये भी धारणा सही है। पर कहीं ना कहीं अब मैं अपनी पर्सनल एक्सपीरियंस की बात करूँ, यानी कि अपनी धारणा की बात करूँ, या अपने पूर्वजों द्वारा जो हमें बताया गया है, जो आज इस दुनिया में नहीं है, उन्हीं के द्वारा ये बताया गया है कि पितृपक्ष में यानी कि श्राद्ध के दौरान हमें नए कपड़े नहीं खरीदने होते, नए आभूषण नहीं खरीदने होते, नया घर, नया प्लॉट, नया फैक्ट्री, कोई भी नए कार्य हमें शुरुआत करने ही नहीं होते। अगर हम कोई भी नई चीज का शुरुआत करते हैं वो सीधा-सीधा जो है पितरों को लगता है या भूत पिशाचों को लगता है। क्योंकि कई बार ये देखने को मिला है कि आपके जो दादा दादी हैं जिनकी मृत्यु हो गई, जो इस धरती पे नहीं है, वो आपके पितृ बन चुके हैं, पर वहीं और भी पितृ इस धरती पे घूम रहे हैं जो आपके लिए भूत हो सकते हैं। तो जब ये धारणा आ जाती है तो वहां कहीं ना कहीं एक डर और एक भय का मतलब माहौल बन जाता है। और जब ये माहौल बनता है तो कहीं ना कहीं ये धारणा हो जाती है कि कोई भी नई चीज खरीदेंगे तो कहीं उन्हें ना लग जाए ये चीज। और श्राद्ध एक ऐसा समय है जहां पर हम कहीं ना कहीं थोड़े से उदास होते हैं, दुखी होते हैं कि हम अपने पितरों का ध्यान कर रहे हैं, उन लोगों का ध्यान कर रहे हैं जो इस धरती पर अब नहीं है, जिन्होंने हमारे साथ जीवन बिताया है, बहुत अच्छा समय बिताया है, और कहीं ना कहीं किसी ना किसी कारण से अभी वो इस धरती पर नहीं है। वो हो सकता है वो स्वर्ग में हो, सकता है नर्क में हो, किस लोक में हमें कुछ नहीं पता। पर ये श्राद्ध का समय है जब हम दुख में भी उनको याद करते हैं और सोचते हैं कि ना उनके पास कपड़े होंगे, ना चप्पल होंगे, ना जूते होंगे, ना उनके पास कोई भी सामग्री होगी, ना खाने को होगा, और वो कहीं ना कहीं दुखी होंगे, वो रो रहे होंगे हमें देखकर कि कहीं ना कहीं उनको याद आ रही होगी हमें देखकर। तो ये पितरों का जो समय है, श्राद्धों का समय है, इस समय पे हम इसलिए दान को ज्यादा महत्व देते हैं। यानी कि ब्राह्मणों को दान करा किया हुआ कहते हैं कि आपके पितरों को भी लगता है और आपके देवी देवताओं को भी लगता है। तो कहीं ना कहीं आप ब्राह्मणों को भोजन कराइए, इस समय पे उनको वस्त्र दान कीजिए, सफेद चीजों का दान कर सकते हैं। और कच्चा खाना जैसे आप चाहो तो किसी भी मंदिर पे दान कर सकते हो, क्योंकि आजकल पका हुआ खाना तो हर कोई नहीं लेता। तो आप आटा, चावल, चीनी, चाय पत्ती, गुड़ और नमक, तेल, ये सब चीजें अगर आप देना चाहो तो ये चीजें दे सकते हो। और ये श्राद्ध भी नहीं, प्रत्येक अमावस में भी हम पितरों से रिलेटेड पूजन कर सकते हैं। तो उस समय भी जो श्राद्ध नहीं कर पाते या किसी कारण नहीं कर पा रहे हैं तो वो अमावस पे ये कार्य कर सकते हैं। तर्पण जरूर कराइए, ब्राह्मणों को भोज जरूर कराइए, घर पे बुला के उनके दक्षिणा जरूर दीजिए। इस श्राद्ध के समय में ब्राह्मणों का अनादर ना कीजिए, उनके साथ बदतमीजी ना करें, उनके साथ अंट संट ना बोले, उनकी जितनी इज्जत करें उनके पैर छू के आशीर्वाद दीजिए। देखिए आपका pitrdosh वहीं मुक्त हो जाएगा जहां आप ब्राह्मणों द्वारा आशीर्वाद ग्रहण कर लेते हैं। तो आप नई खरीदारी नहीं करेंगे, कपड़े वपड़े नहीं खरीदेंगे, जो मेरी धारणा कहती है। बाकी आपके जो कुल में जो जैसी जानकारी दी गई है, क्योंकि दोनों तरफ से ये अगर देखा जाए कहीं पॉजिटिव बताया गया कहीं नेगेटिव बताया गया, तो हम एक डिसीजन पे नहीं पहुंच सकते। परंतु हाँ, कहीं ना कहीं श्राद्ध पक्ष में हमें कोई शुभ कार्य नहीं करना चाहिए, शुभ चीजें नहीं खरीदनी चाहिए, और शादी रिलेटेड या कोई भी कार्य रिलेटेड हमें खरीदारी भी नहीं करनी चाहिए। तो ये थी समझ जानकारी इस पितृपक्ष को लेकर कि क्या ये शुभ है अशुभ है और क्या इसका नियम है। आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, जरूरतमंद लोगों के साथ शेयर करना ना भूलें। कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और दरबार से बने रहे। सभी भक्तों को जय माता दी, जय माँ डाट काली मैया की जय हो।